जय धन्वंतरी। मैं डॉक्टर सोनाली, आज हम Bhasma Kalpana पर डिस्कशन करेंगे। Bhasma Kalpana Ras Shashtra की अत्यंत महत्वपूर्ण कल्पना है, जिसे मारण कल्पना भी कहते हैं। इस प्रक्रिया से धातु तथा खनिज द्रव्य की भस्म बनाते हैं, जो अतिशय तेजस्वी, वीर्यवान और गतिवान होती है तथा सत्वर परिणाम देती है। आज के युग में फास्ट लाइफ में यह कल्पना बहुत हेल्पफुल है। तो आइए शुरू करते हैं आज का टॉपिक। Bhasma Kalpana, जिसे मारण कल्पना भी कहते हैं। सबसे पहले इतिहास देखते हैं। संहिता काल में Bhasma Kalpana ज़्यादा प्रचलित नहीं थी, परंतु कहीं-कहीं कोई ऐसे शब्दों का प्रयोग मिलता है जिससे पता चलता है कि Bhasma Kalpana का थोड़ा बहुत ज्ञान संहिता काल में भी प्रचलित था। जैसे चरक संहिता में लोहादि रसायन का प्रयोग बताया गया है। सुश्रुत संहिता में अयस्कृति शब्द का प्रयोग हुआ है। लोहादि धातु को मूषा में रखकर अग्नि में तप्त करके खदिरादि वनस्पति के स्वरस में बुझाने को अर्थात निर्वाप करने को अयस्कृति कहते हैं। यह भी Bhasma Kalpana का ही प्रारंभिक रूप है। अष्टांग हृदय में पुट शब्द का प्रयोग मिलता है। अगर मध्यकाल में देखें तो नाइन्थ सेंचुरी में रस हृदय तंत्र में पुट शब्द का प्रयोग हुआ है। आगे देखते हैं नाइन्थ सेंचुरी में चक्रपाणि टीका में चक्रदत्त ने अभ्रक भस्म के प्रयोग का वर्णन किया है तथा ट्वेल्थ सेंचुरी में आनंदकंद, रसार्णव, रसेंद्र चूड़ामणि आदि ग्रंथों में पुट का प्रयोग बताया गया है। परिभाषा देखते हैं। मृ धातु से मारण शब्द बनता है, जिसका अर्थ होता है मारण करना अर्थात किल करना। श्री यादवजी त्रिकमजी आचार्य ने परिभाषा बताते हुए कहा है कि शोधितान लोधात्वादीन विधर्म स्वरसादिभिः अग्नि संयोगतो भस्मीकरणम मारणम स्मृतम। अर्थात लोहादि धातुओं को शोधन करके स्वरसादि में जब मर्दन किया जाता है और उसके बाद अग्नि संयोग देने से भस्मीकरण होता है, जिसे मारण भी कहते हैं। अर्थात भस्मीकरण में मुख्यतः तीन क्रिया होती है, शोधन, भावना देना और अग्नि संयोग देना। अब हेतु देखते हैं। मर्दन करने से धातु के अणु संगठन का भेदन होता है तथा भा-, भावना द्रव्य के गुणों का भाव्य द्रव्य में गुणांतराधान होता है। पुट देने से गुरु धातु लघु बनती है, स्थूल में से सूक्ष्म बनती है तथा धातु के अंशों का शरीर में प्रसरण, ग्रहण और शोषण आसानी से होता है। अर्थात भस्मीकरण से कठिन पार्थिव द्रव्य मृदु, सूक्ष्म और श्लक्ष्ण बनते हैं। लोहादि धातु निरिंद्रिय रहती है, उसे वनस्पति स्वरस की भावना देने से वनस्पति के सेंद्रिय तत्व लोहादि में मिक्स होते हैं, इसलिए निरिंद्रिय सूक्ष्म अणु सेंद्रिय घटक युक्त बनते हैं तथा धातु के अंशों में लघुत्व का गुण बढ़ता है।
आगे देखते हैं प्रकार। रसरत्न समुच्चय आदि ग्रंथों में धातु की भस्म बनाने के लिए यूज होने वाले द्रव्य के प्रयोग के आधार पर चार प्रकार है। पहला है पारद के संयोग से बनने वाली भस्म, दूसरा है वन वनस्पति के संयोग से बनने वाली भस्म, तीसरा है गंधक आदि द्रव्य के संयोग से बनने वाली भस्म तथा चौथा है अरिलोह के संयोग से बनने वाली भस्म। रसेंद्र चूड़ामणि में कहा है कि लोहानाम मारणम श्रेष्ठम सर्वेषाम रस भस्मनाम, अर्थात पारक के संयोग से बनने वाली भस्म है वह श्रेष्ठ है। मूलिभिः मध्यमं प्राहुः कनिष्ठम गंधकादिभिः, अर्थात वनस्पति के संयोग से बनने वाली भस्म है वह मध्यम गुण वाली है तथा गंधकादि द्रव्य के संयोग से बनने वाली भस्म है वह कनिष्ठ गुण वाली है। और अरिलोहेन लोहस्य मारणम दुर्गुणम प्रदम, अर्थात अरिलोह के संयोग से बनने वाली भस्म दुर्गुण पैदा करने वाली होने की वजह से वर्ज्य है। भस्म निर्माण दो प्रक्रिया से होती है, एक है पुटपाक और दूसरा है कुपीपक्व। इस वीडियो में हम पुटपाक विधि से बनने वाली भस्म के बारे में जानेंगे। अब भस्म के प्रकार को विस्तार से समझते हैं। सबसे पहले देखते हैं पारद के संयोग से बनने वाली भस्म। लोह और पारद के परस्पर दोष हरत्व गुण होने के कारण श्रेष्ठ भस्म बनती है। पारद उड़नशील होने की वजह से शुद्ध भस्म प्राप्त होती है। अगर पारद भस्म में मिक्स हो जाए तो भी भस्म में पारद के रसायन और त्रिदोषघ्न गुण की वृद्धि होती है। पारद योगवाही होने से धातु में गुण वृद्धि करता है तथा पारद के संयोग से धातु भंगुर बनने से भस्म सूक्ष्म प्राप्त होती है और कम पुट देने पर भी उत्तम भस्म प्राप्त होती है। अब देखते हैं वनस्पति के संयोग से बनने वाली भस्म। इस प्रकार की भस्म में वनस्पति क्षार बढ़ते हैं, धातु का प्रमाण कम होता है, इसलिए मध्यम भस्म बनती है तथा अनेक पुट की जरूरत पड़ती है। तीसरा प्रकार है गंधकादि द्रव्यों के संयोग से बनने वाली भस्म। ऐसी भस्म में भंगुरत्व सरलता से आने के कारण भस्म जल्दी बनती है, लेकिन इन द्रव्य के अंश भस्म में कम देखने को मिलते हैं। गंधकादि द्रव्य उष्ण होने की वजह से भस्म भी उष्ण तीक्ष्ण बनती है, इसलिए पित्त प्रकृति के रोगी को नहीं दे सकते। आगे देखते हैं चौथा प्रकार अरिलोह के संयोग से बनने वाली भस्म। अरि अर्थात शत्रु और लोह अर्थात धातु, अर्थात विरुद्ध गुण कर्म वाली धातु, मतलब धातु के भौतिक गुणों का नाश करने वाले द्रव्य अरिलोह कहलाते हैं और इसके संयोग से बनने वाली भस्म गुणहीन बनती है।
क्या आप जानते हैं स्वर्ण के लिए नाग, रजत के लिए बंग, ताम्र के लिए यशद और लोह के लिए कांस्य अरिलोह है। ayurved प्रकाश में कहा गया है कि ताम्र शत्रुर्यशदम तेन मारणम दुर्गुण करणम, अर्थात ताम्र के लिए यशद शत्रु समान है, इससे मारण करना दुर्गुण प्रदान है। यह पॉइंट एमसीक्यू के लिए उपयोगी है। आगे भस्म प्रक्रिया देखते हैं। इसे मैं पूर्व कर्म, प्रधान कर्म और पश्चात कर्म में डिवाइड करके बताती हूँ। सबसे पहले पूर्व कर्म। पूर्व कर्म में शोधन सबसे पहले होता है, जिसे हम शोधन कल्पना में देखेंगे। बाद में जिस द्रव्य की भस्म बनानी हो उसे वनस्पति आदि द्रव्य की भावना दी जाती है और बाद में चक्रिका का निर्माण किया जाता है। आइए भावना के बारे में जानते हैं। तो यह एक सहायक क्रिया है। भावना द्रव्य शरीर के लिए प्रतिकूल धातु जो निरिंद्रिय होती है उसे अनुकूल अर्थात सेंद्रिय बनाते हैं। भावना देने से द्रव्य का सूक्ष्मीकरण जल्दी तथा सरलता से होता है। भावना द्रव्य का गुणांतराधान होता है, अर्थात भावना द्रव्य के गुण का भाव्य द्रव्य में प्रवेश होता है और भस्म को विशेष रंग भी दे सकते हैं। आगे परिभाषा देखते हैं। यत् चूर्णितस्य धात्वादि द्रव्यैः संपेष्य शोषणं भावनं तन्मतं विघ्नैः भावना च निगद्यते। अर्थात किसी धातु या औषधि के चूर्ण को प्रवाही द्रव्य के साथ पेषण करके अर्थात घूंट के बाद में सुखाया जाता है। इस पूरी प्रक्रिया को भावना कहते हैं। अब ये भावना द्रव्य या तो स्वरस के रूप में यूज कर सकते हैं या फिर क्वाथ बनाकर यूज कर सकते हैं। अगर क्वाथ बनाना हो तो भाव्य द्रव्य में भावना द्रव्य में आठ गुना पानी मिलाकर अष्टावशेष रहने तक अग्नि देकर क्वाथ बनाया जाता है। भावना द्रव्य के प्रयोजन के आधार पर प्रमाण फिक्स किया जाता है, इसलिए प्रयोजन जानना जरूरी है। गुणांतराधान करना या फिर अमुक समय मर्यादा तक मर्दन करना, ये दो भावना के मुख्य प्रयोजन है। प्रमाण देखते हैं। एक मत के अनुसार भाव्य द्रव्य के चूर्ण के समान मात्रा में भावना द्रव्य लिया जाता है। अगर रसशास्त्रीय द्रव्यों की भस्म बनानी हो तो गुणांतराधान के साथ साथ चौकस समय मर्यादा तक मर्दन करना जरूरी होता है। इस परिस्थिति में समान मात्रा लेना उचित है। जैसे कि अभ्रक आदि की भस्म बनानी हो तब अभ्रक के समान मात्रा में भावना द्रव्य लिया जाता है। दूसरे मत के अनुसार भाव्य द्रव्य के चूर्ण का कल्क बनाने के लिए जरूरी मात्रा में भावना द्रव्य लिया जाता है। यह तब किया जाता है जब समय मर्यादा नहीं होती और सिर्फ भावना द्रव्य का भाव्य द्रव्य में गुणांतराधान करना हो। सामान्य वनस्पति चूर्ण को भावना देनी हो तब यह मात्रा उचित है।
जैसे कि आम्लकी रसायन में आम्लकी चूर्ण को आम्लकी स्वरस की भावना देते हैं। यह प्रक्रिया मात्र आम्लकी चूर्ण की गुण वृद्धि के लिए होती है। तो इस परिस्थिति में भावना द्रव्य समान मात्रा में नहीं लिया जाता, बल्कि जितना जरूरी हो उतना प्रमाण ही लिया जाता है। भावना के बाद भाव्य द्रव्य की चक्रिका बनाई जाती है और चक्रिका को काली मिट्टी के बने शराव में रखकर मुल्तानी मिट्टी से संपुटीकरण किया जाता है। एक शराव के ऊपर दूसरा शराव उल्टा रखकर दोनों के संधि स्थान को कॉटन के कपड़े तथा मुल्तानी मिट्टी से बंद करने को संपुटीकरण कहते हैं। अब है प्रधान कर्म, जिसमें पुट द्वारा अग्नि संयोग दिया जाता है। पुट की परिभाषा देखते हैं। रसोपरस लोहादैः पाकमान प्रमाणकम उत्पलद्यग्नि संयोगात् तद तदत्रम पुटम स्मृतम। यह रसतरंगिणी ने यह परिभाषा दी है। इस परिभाषा का मतलब है कि रस, उपरस, लोहादि द्रव्य की भस्म बनाने के लिए द्रव्य को कितना अग्नि संयोग देना चाहिए, उस मात्रा को पुट कहते हैं। पुट के प्रकार तीन होते हैं। पहला है ताप के आधार पर, जैसे कि सूर्यपुट, अग्निपुट, चंद्रपुट आदि। यहाँ पर चंद्रपुटी प्रवाल में प्रवाल को चंद्र के किरण द्वारा निर्माण किया जाता है। दूसरा प्रकार है ईंधन द्रव्य के आधार पर, जैसे कि गोबरपुट, तुषपुट, वालुकापुट, लवणपुट आदि। और तीसरा है अग्नि के प्रमाण के आधार पर, जैसे कि महापुट, गजपुट, वाराहपुट, कुकुटपुट आदि। पुट द्वारा अग्नि संयोग देकर द्रव्य को पकाना यह Bhasma Kalpana का प्रधान कर्म है। आगे देखते हैं पश्चात कर्म, स्वांगशीतकरण, अर्थात पुट में रखी शराब को खुद ही ठंडा होने के लिए रख दिया जाता है। बाद में शराब से द्रव्य को निकालकर उनका चूर्ण बनाते हैं, जिसे चूर्णीकरण कहते हैं। और अंत में भस्म परीक्षा करते हैं। भस्म परीक्षा है वो दो तरह की होती है, पहली है भौतिक परीक्षा और दूसरी है रासायनिक परीक्षा। भौतिक परीक्षा में आठ परीक्षा का समावेश होता है। इसको कैसे याद रखना वह मैं बाद में बताती हूँ, पहले परीक्षा देख लेते हैं। पहला है रेखा पूर्णत्व। रेडी हुई भस्म को चुटकी में लेने से भस्म अंगुली की रेखा के बीच में प्रवेशती है। आप फिगर में देख सकते हैं, भस्म को अंगुली में रखने पर अंगुली भस्म के वर्ण की हो जाती है। दूसरा है वारितरत्व। भस्म को पानी की सतह पर डालने से भस्म पानी पर तैरती है। तीसरा है उनम। अगर इस तैरती हुई भस्म के ऊपर कोई धान्य जैसे कि गेहूं या चावल रख दिया जाए तो भी धान्य के भार के कारण भस्म पानी में डूबने के बदले पानी पर तैरती है। इसे भी आप फिगर में देख सकते हो। चौथा है अंजन सदृश सूक्ष्मत्व, अर्थात अंजन के समान भस्म सूक्ष्म होती है। मैंने भस्म का फिगर दिया हुआ है, इसमें सूक्ष्म भस्म दिखाई देती है।
पांचवी परीक्षा है निश्चंद्रत्व। यह विशेषतः अभ्रक भस्म के लिए की जाती है। भस्म को हाथ में रखकर मसलने के बाद प्रकाश में देखने पर धातु की चमक नहीं दिखनी चाहिए। फिगर में जैसे आप देख रहे हो भस्म की चमक दिख रही है, ऐसी चमक दिखे तो यह उत्तम भस्म नहीं है। छठी परीक्षा है सुश्लक्ष्णत्व। भस्म श्लक्ष्ण होनी चाहिए। सातवीं परीक्षा है मृदुत्व। भस्म मृदु होनी चाहिए। आप फिगर में देख रहे हो भस्म मृदु और श्लक्ष्ण है। तथा आठवीं परीक्षा है निर्धूमत्व, अर्थात हड़ताल जैसे पदार्थों के लिए यह परीक्षा की जाती है जिसमें भस्म को अग्नि में डालने पर उसमें से धुआं नहीं निकलना चाहिए। फिगर में आप देख सकते हो कि भस्म मृदु है, सूक्ष्म है, श्लक्ष्ण है और प्रकाश रहित है। ऐसे चार लक्षण आप याद कर सकते हो, मृदु, सूक्ष्म, श्लक्ष्ण और निश्चंद्र। अब हाथ में लेकर देखने पर रेखापूर्णत्व तथा पानी में डालने पर वारितरत्व और ऊनम और अंत में अग्नि में डालने पर निर्धूमत्व का ज्ञान होता है। ऐसे आप आठ याद रख सकते हो। अगर आपको ऐसे याद ना रहे तो इसके लिए मैंने न्यूमोनिक दिया है। रेवा के पानी में सूक्ष्म और उत्तम चंद्र दिखता है तथा स्लम एरिया में धूम दिखता है। आप सबको पता है कि रेवा है एक रिवर है, उनके पानी में अगर रात को देखा जाए तो चंद्र दिखता है, वह सूक्ष्म और उत्तम होता है तथा स्लम एरिया में धूम दिखाई देता है। आप रेड कलर में देख सकते हो, रे से रेखा पूर्णत्व, वा से वारितरत्व, सूक्ष्म, उत्तम, उत्तम से उनम, उनम को आप उत्तम भी कह सकते हो, और चंद्र से निश्चंद्रत्व, स्लम, स्लम में श्ल से श्लक्ष्णत्व और म से मृदुत्व तथा धूम से निर्धूमत्व। ऐसे आप आठ लक्षण याद रख सकते हो। इसमें आपको ध्यान ये रखना है कि धूम में निर्धूमत्व है तथा चंद्र में निश्चंद्रत्व है। है ना इजी। रासायनिक परीक्षा में मुख्य पांच परीक्षा की जाती है। पहली है अपुनर्भव। यह परीक्षा धातुओं की भस्म के लिए की जाती है। धातु की भस्म को मित्र पंचक के साथ मिलाकर संपुट में रखकर संधिबंध करके अग्नि में धमन करते हैं। बाद में स्वांक्षित होने पर परीक्षा करते हैं। अगर भस्म में धातु के कण मिले तो वह भस्म अपरिपक्व मानते हैं और जब तक अपुनर्भव की परीक्षा में पास नहीं होते तब तक पुट देते हैं। रसरत्न समुच्चय और रस तरंगिणी में मित्र पंचक में गुगलू के बदले गुड़ लेने को कहा है। दूसरी परीक्षा है निरुत्थत्व। आयुर्वेद प्रकाशकार ने यह परीक्षा का वर्णन किया है। यह परीक्षा अपुनर्भव के समान ही है। इस परीक्षा में भी धातु को अन्य द्रव्यों के साथ मिलाकर धमने की बात कही गई है। अपुनर्भव में मित्र पंचक और निरुत्थत्व में अन्य द्रव्य, बस यही दोनों में अंतर है। तीसरी परीक्षा है गतरसत्व। ताम्रभस्म, रौप्य भस्म, काशिश भस्म आदि के लिए यह परीक्षा इंपॉर्टेंट है। जब तक भस्म में कषाय, अम्ल आदि रंग मौजूद है तब तक उसे अपक्व मानते हैं। रस आदि का नाश होना मतलब भस्म सिद्ध होना कहा जाता है। चौथी परीक्षा है विशिष्ट वर्णोत्पत्ति। भस्म शास्त्र में दर्शित वर्ण की जब तक नहीं बनती तब तक उसे अपक्व मानते हैं। यह वर्णोत्पत्ति भावना द्रव्य और पुटपाक की वजह से होती है। और पांचवी परीक्षा है दंताग्रे कचकचाट। सिर्फ आयुर्वेद प्रकाशकार ने ही यह परीक्षा का वर्णन किया है। इसमें भस्म को दांत के बीच में रखकर दबाने पर केतकी रज के समान कचकचाट होता है तो भस्म उत्तम उत्तम नहीं मानी जाती और उसे और सूक्ष्म बनानी पड़ती है। तो यह है पांच रासायनिक परीक्षा। योग रत्नाकर में भस्म के वर्ण वर्ण का वर्णन मिलता है, उसे भी देख लेते हैं। स्वर्ण भस्म है वह चंपक फूल सदृश होती है, रजत और ताम्र भस्म है वह कृष्ण वर्ण की होती है, कांस्य भस्म है वो घुसर वर्ण की होती है, नाग भस्म पारावत समान होती है, बंग भस्म श्वेत वर्ण की होती है और अभ्रक भस्म है वो इष्टिका सदृश होती है। यह पॉइंट आपको एमसीक्यू के लिए इंपॉर्टेंट है, तो इसे याद जरूर कर लीजिए। तो यह था Bhasma Kalpana का पूरा वर्णन। आपको यह वीडियो कैसा लगा ये कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए, ताकि आपके सजेशन को ध्यान में रखकर मैं अपने अगले वीडियो को और बेहतर बना सकूं। अगर आपको मेरा यह वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और मेरी चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.